हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। Magnet brains hindi medium पर आपको मिलते हैं 6 से 12th class तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही magnet brains hindi medium आपको प्रोवाइड कराता है न सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि इसके लिए आपको किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। इसके साथ ही अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। तो हम बात कर रहे थे पार्ट 2 प्राणियों में पोषण के कंप्लीट चैप्टर रिवीजन की। तो हमने इसका पार्ट 1 देख लिया था। आज हम किस पे बात करने वाले हैं? आज हम बात करने वाले हैं पार्ट 2 पे। तो चलिए बिना देर किए शुरू कर देते हैं। तो आज हम बात करेंगे आमाशय से। इससे पहले हम क्या क्या देख चुके हैं? इससे पहले हम मुख एवं क्या या मुख या मुख गुहिका की बात कर चुके हैं, ठीक है। इसके साथ ही हमने और क्या देख लिए थे? हमने दांत देख लिया था, हमने जीभ देख ली थी, ठीक है। इसके बाद हमने बात किए थे दूसरे भाग की, जो क्या था, ग्रसिका। तो यहां तक हमने पार्ट 1 में देख लिया है। आज अब हम बात क्या करेंगे, ये हो गया मुख गुहा, है ना, ये हो गई हमारी ग्रसिका। तो आज हम बात किसकी करेंगे? आज हम बात करेंगे आमाशय की। चलिए जल्दी से देख लेते हैं। आमाशय एक मोटी भित्ति वाली एक थैली नुमा संरचना है। देखिए यहाँ पे देखने को ही मिल रही है कि एक थैली जैसी संरचना है जिसकी भित्ति, जिसकी परत कैसी होती है, जिसकी परत मोटी होती है, जिसकी भित्ति मतलब कि दीवार जो है वो कैसी होगी, मोटी होगी, ठीक है। ये चपटी एवं जे की आकृति का होता है तथा यह आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग है। अब अगर हम इसके आकृति की बात करें तो ये चपटा होता है एवं जे जैसी इसकी आकृति होती है। देखिए यहाँ पे ऐसा करके है, कई जगह ये यू शेप दिखाया जाता है। तो जे आकृति हम अपने अगर किताब के द्वारा चले, अपनी किताब से चले तो हमारी एनसीईआरटी किताब में क्या दिया है, जे की आकृति दिया हुआ है, ठीक है। और ये आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग है, लंबे की बात नहीं हो रही, चौड़े की बात हो तो इस पूरे आहार नाल में सबसे चौड़ा भाग क्या है, हमारा आमाशय, ठीक है। ये भोजन नली से खाद्य प्राप्त करता है तथा दूसरी ओर क्षुद्रांत में खुलता है। ये भोजन किससे प्राप्त करता है? ये भोजन नली से प्राप्त करता है भोजन, और फिर पाचन करके कहाँ पे दूसरी तरफ खुलता है, ये क्षुद्रांत में जाकर के खुलता है, ठीक है। आगे देखिए, आमाशय की आंतरिक सतह श्लेष्मल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पाचक रस स्रावित करता है। अब आमाशय की आंतरिक सतह की बात करें, ये जो इसके आंतरिक सतह है इसकी बात करें तो यहाँ पर क्या पाचक रस स्रावित होते हैं और क्या क्या स्रावित होते हैं, यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी स्रावित होते हैं और श्लेष्मल भी स्रावित होता है, जो एक प्रकार का क्या होता है, म्यूकस होता है। ठीक है, आगे देखें, आगे श्लेष्मल आमाशय के आंतरिक सतह को सुरक्षा प्रदान करता है। अब अगर हम श्लेष्मल के कार्य की बात करें तो ये जो आमाशय की आंतरिक सतह होती है ये उस पर क्या करता है, उसको सुरक्षा प्रदान करने का कार्य करता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या करेगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भोजन के साथ पहुंचने वाले जीवाणुओं को क्या कर देता है, नष्ट कर देता है। साथ ही ये माध्यम को अम्लीय बनाए रखता है। क्यों? क्योंकि एक तरह का अम्ल है, तो ये वहां पे पहुंचने वाले सभी माध्यम को क्या करेगा, पहले तो जीवाणुओं को खत्म कर देगा जो भोजन के साथ पहुंच गए, और साथ में वहां का माध्यम कैसा बनाए रखता है, अम्लीय बनाए रखता है, जिससे क्या होता है, पाचक रसों को क्रिया करने में सहायता मिलती है। ठीक है, उसके बाद अगर हम पाचक रस की बात करें, जो जठर रस हैं वो क्या करते हैं, वो प्रोटीन को सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं। तो इस प्रकार से हमारे आमाशय में क्या होता है, पाचन होता है। और ये कुछ पाचक रस, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, श्लेष्मल हैं जो क्या करते हैं, भोजन को पचाने में, आमाशय की सुरक्षा करने में, जीवाणुओं से बचाने में, इन सभी में मदद करते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए आमाशय दिखाई दे रहा है। ठीक, आगे देखें, नोट, कभी कभी जब आप जल्दी जल्दी खाते हैं अथवा खाते समय बात करते हैं तो आपको खांसी उठती है। कभी कभी हम क्या करते हैं, जब जल्दी जल्दी खाने लग जाते हैं तो क्या होता है, या फिर हंसते हैं, बातें करते हैं, ऐसा कुछ करते हैं तो क्या होता है, हमको खांसी आना शुरू हो जाती है। ठीक है, या हिचकी आने लग जाती है अथवा घुटन का अनुभव होता है। जब कभी कभी खांसी आने लगती है तो खांसी इतनी बढ़ जाती है कि हमको कैसा लगने लगता है, हमको घुटन महसूस होने लग जाती है, है ना। तो यह खाद्य कणों के श्वास नली में प्रवेश करने के कारण होता है। और ये होता किस वजह से है, ये होता इसलिए है कि जो श्वास नली है उसमें जो हमने खाया है उसके कुछ कण कहाँ चले गए हैं, हमारी श्वास नली में चले गए। कैसे? क्योंकि जो हमारी भोजन नली होती है और श्वास नली होती है दोनों बहुत ज्यादा समीप होती हैं। ठीक है, श्वास नली नासिका से आने वाली वायु को फेफड़ों तक ले जाती है। ये ग्रसिका के साथ साथ चलती है, ये उसी के साथ साथ चलती जाती है, परंतु ग्रसनी में वायु एवं भोजन मार्ग एक ही होते हैं। ठीक है, फिर भोजन को श्वास नली में प्रवेश करने से किस प्रकार रोका जाता है? अब ये पूछ रहे हैं कि ग्रसनी में <coughs> वायु और भोजन का मार्ग एक ही है क्योंकि एक ही जगह से जा रहे हैं, तो फिर वो जो भोजन के कण है उसको किस प्रकार से रोका जाता है श्वास नली में जाने से? तो भोजन निगलने के समय एक मांसल रचना वॉल्व का कार्य करती है। अब इन दोनों के बीच में होता क्या है कि देखिए जाती तो दोनों एक ही जगह से हैं, और बहुत पास पास स्थित रहती हैं। लेकिन जो हम भोजन करते हैं वो श्वास नली में क्यों नहीं जाता? क्योंकि वहां पे क्या होता है, एक वॉल्व जैसी संरचना होती है, एक मांसल रचना होती है, वॉल्व होता है, ठीक है, वो कार्य करता रहता है जो श्वास नली को ढक लेता है। जब हम भोजन करते हैं तो श्वास नली को क्या करता है, जब हम निगलते हैं तो वो ढक देता है, तो जिससे क्या होता है, हमारा पूरा भोजन भोजन नली के द्वारा आमाशय में चला जाता है, श्वास नली में जा ही नहीं पाता क्योंकि वो बंद कर देता है, ठीक है। तथा भोजन को ग्रसनी में भेज देता है। संयोगवश यदि भोजन के कण श्वास नली में प्रवेश कर जाते हैं तो हमें घुटन का अनुभव होता है तथा हिचकी आती है या खांसी उठती है। अब कभी कभी क्या करते हैं, जब हम जल्दी जल्दी खाने लगते हैं या फिर हम खाते टाइम बातें करते हैं, हंसते हैं, तो क्या होता है कि हम सांस भी उसी टाइम बहुत तेजी से ले रहे होते हैं और खा भी बहुत तेजी से रहे होते हैं, तो वो वॉल्व जो है वो कभी कभी काम नहीं कर पाता होगा, जिसकी वजह से हमारे खाद्य कण कहाँ चले जाते हैं, हमारे खाद्य कण श्वास नली में चले जाते हैं, और जिससे क्या होता है, हमको घुटन होने लगती है, खांसी आने लगती है या फिर हिचकी आने शुरू हो जाती है, है ना। तो इस तरह से हमको कभी भी जल्दी जल्दी खाना नहीं खाना चाहिए। आगे देखें, आगे अब हम बात करेंगे क्षुद्रांत की, मतलब कि छोटी आंत की, जिसको कहते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन। यहाँ पे क्या दिख रही है, यहाँ पे ये दिखाई दे रही है हमारी छोटी आंत यानी कि क्षुद्रांत, ठीक है। क्षुद्रांत में देख लेते हैं, क्षुद्रांत को छोटी आंत भी कहा जाता है। क्षुद्रांत आहार नाल का सबसे बड़ा भाग होता है। देखिए इससे पहले आमाशय को क्या कहा गया था, आमाशय को कहा था सबसे चौड़ा भाग। अगर पूछा जाए सबसे चौड़ा भाग क्या है, तो सबसे चौड़ा भाग की अगर बात हो तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा आमाशय। लेकिन अगर सबसे बड़े भाग, सबसे लंबे भाग की बात की जाए तो वो क्या हो जाएगा, वो है हमारी छोटी आंत, ठीक है। एक सामान्य वयस्क मनुष्य में क्षुद्रांत की लंबाई 7.5 मीटर या फिर 20 फीट होती है। अब अगर एक सामान्य वयस्क व्यक्ति की बात करें तो उसमें जो छोटी आंत की लंबाई होती है वो 2 फीट की होती है और अगर मीटर में नापे तो 7.5 मीटर की होती है, ठीक है। अब इतनी लंबी संरचना हमारे शरीर के अंदर ही कैसे रहेगी, तो क्षुद्रांत जो है पहली बात तो ये बहुत पतली होती है, ठीक है, तथा कुंडलित रचना होती है। तो कुंडलित रचना है मतलब कि पतली है, ट्यूब जैसी होती है और ये कुंडलित होती है। देखिए यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ऐसे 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 कुंडलित होके उस जगह पे आ चुकी है, समा गई है। क्षुद्रांत यकृत से पित्त रस, अग्नाशय से अग्नाशयिक रस तथा इसकी भित्ति से पाचन रस प्राप्त करता है। अब क्षुद्रांत करता क्या है, क्षुद्रांत जो है वो यकृत से पित्त रस लेता है, वसा का पाचन करता है, अग्नाशय से अग्नाशयिक रस लेता है, प्रोटीन का पाचन करता है, और उसकी भित्ति में भी कुछ ऐसे पाचक रस स्रावित होते रहते हैं जिससे वो भोजन का जो बचा हुआ भाग उसके पास आया है उसका संपूर्ण पाचन कर देता है। और ठीक है, उसमें से पोषक तत्वों को क्या कर लेता है, अवशोषित करके हमारे रक्त में भेज देता है, जिससे हम कार्य कर पाते हैं, हमें ऊर्जा मिल पाती है। ठीक है, यकृत से स्रावित रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, मैं बता ही चुकी हूं आपको। अग्नाशय से जो स्रावित रस होता है, कौन सा रस, अग्नाशयिक रस, ये कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन पर क्रिया करके उसको सरल रूप में परिवर्तित कर देता है। क्षुद्रांत में भोजन में उपस्थित वसा वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल में और प्रोटीन अमीनो अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। अगर हम बात करें कि क्षुद्रांत जो है, छोटी आंत जो है, जब ये वसा और प्रोटीन का क्या करती है, पाचन करती है, तो ये परिवर्तित किस में हो जाते हैं, ये जटिल से सरल की तरफ जाते हैं। तो अगर इनका जटिल पार्ट वसा और प्रोटीन है तो सरल क्या है, तो सरल वाला भाग क्या हो जाएगा, वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल, किसका, वसा का। और प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन किस में हो जाएगा, अमीनो अम्ल में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, क्षुद्रांत छोटी आंत में भोजन के पाचन के बाद उसके पोषक तत्वों का अवशोषण होता है। <clears throat> जब भोजन का पाचन हो जाता है तो क्योंकि जो भी भोजन हम करते हैं उसमें क्या होते हैं, उसमें पोषक तत्व होते हैं, तो वो सभी पोषक तत्व हमारे शरीर को कैसे मिलते हैं, जब हमारे भोजन का पाचन हो जाता है तो उसमें से जितने भी पोषक तत्व हैं उसका अवशोषण कौन कर लेता है, छोटी आंत कर लेती है। ठीक है, आगे देखें, यहाँ पे देखिए नोट, एक विलक्षण दुर्घटना हुई थी उसके बारे में। तो एक विलक्षण दुर्घटना हुई क्या थी कि एक व्यक्ति था एलेक्सिस सेंट मार्टिन नाम का, ठीक है, इसको क्या हुआ था, इसको गोली लग गई थी। कहाँ पे, इसके वक्ष स्थल पे, यहाँ पे इसको गोली लग गई थी। ठीक है, जब ये उपचार करवाने गया तो ये समझ ये सोचिए एक सैनिक था, ठीक है, ये एक सैनिक था, और जब ये क्या हुआ, ये घायल हो गया, और घायल होने के बाद ये किसके पास गया, ये विलियम ब्यूमोंट के पास गया, जो कि एक सैनिक चिकित्सक थे। ठीक है, इनके पास जब गया तो चिकित्सक ने उसकी जान तो बचा ली थी, क्योंकि उसको गोली लगी थी तो गोली निकाल के जान तो बचा ली, लेकिन जो इस जगह पे छेद हो गया था उसके, उसको वो भर नहीं पाए। ठीक है, तो उससे क्या हुआ कि वो जो छेद था, उस छेद से जब उन्होंने देखा तो उनको आमाशय के अंदर तक की चीजें दिखाई दे रही थी, उनको वहां पे आमाशय का छिद्र दिखाई दे रहा था। ठीक है, अब क्या हुआ कि ब्यूमोंट को छिद्र में से आमाशय देखने का अवसर प्राप्त हुआ। उन्होंने कुछ रोचक चीजें देखी। अब उन्होंने जब उन्हें ऐसा इतना अच्छा मौका मिला कि अब क्या कर सकते हैं, वहां पे एक छेद हो गया, उस छेद से उन्हें आमाशय के अंदर क्या क्या होता है, कैसे होता है, ये सारी चीज देखने का जब मौका मिला तो उन्होंने उसका प्रेक्षण किया। और जब प्रेक्षण किया तो ब्यूमोंट ने क्या देखा कि आमाशय भोजन का मंथन कर रहा था। आमाशय में सारा भोजन क्या हो रहा था, मिक्स हो रहा था, मंथन हो रहा था उसका। और इसकी भित्ति से क्या स्रावित हो रहे थे, कुछ तरल स्रावित होते हुए दिखाई दे रहे थे, जो क्या कर रहे थे, भोजन का पाचन कर रहे थे। ठीक है, उसने यह भी देखा कि आमाशय क्षुद्रांत में तभी खुलता है जब आमाशय में भोजन का पाचन पूरा हो जाता है। फिर उन्होंने ये देखा कि आमाशय जो है वहां पर देखिए कुछ तरल स्रावित हो रहा था, फिर क्या हो रहा था, भोजन पच रहा था। और फिर ये भी देखा उन्होंने कि जब भोजन का पाचन आमाशय में हो गया तभी उसने क्षुद्रांत वाला जो हिस्सा था, वॉल्व था, वो खुला और सारे भोजन को क्षुद्रांत में भेज दिया। तो इससे उनको ये पता चला कि आमाशय कार्य कैसे करता है, आमाशय में भोजन का पाचन कैसे होता है। ठीक है, आगे देखें, आगे अब हम बात करते हैं कि क्षुद्रांत में अवशोषण कैसे होता है। एब्जॉर्प्शन की बात करें तो देखिए भोजन के पाचन के बाद उसके पोषक तत्वों का अवशोषण कहाँ होता है, छोटी आंत की आंतरिक भित्ति पे होता है, यह हमको पता ही है। अब क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति पे क्या होते हैं, उंगली नुमा कुछ उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जिसको दीर्घ रोम या फिर रसांकुर कहते हैं। ठीक है, अब इनका कार्य क्या होता है, इनका कार्य होता है कि जो पचे हुए भोजन है उसके अवशोषण के लिए तल क्षेत्र को क्या करती हैं, बढ़ा करके बड़ा कर देती हैं, जिससे वहां पर भोजन का पाचन आसानी से हो जाए। इसमें विद्यमान रुधिर वाहिकाओं के द्वारा भोजन के पोषक तत्वों में अवशोषित होकर रक्त में मिल जाते हैं। अब जो इसमें क्या होती हैं, इसमें जो रुधिर वाहिकाएं होती हैं उनमें उनके द्वारा क्या होता है, जितने भी भोजन के पोषक तत्व हैं वो सब कहाँ चले जाते हैं, वो रक्त में जाकर के मिल जाते हैं। और जहां से ये पोषक तत्व रक्त वाहिकाओं के द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचते हैं। और क्योंकि जो रक्त वाहिकाएं होती हैं वो हमारे पूरे शरीर में होती है ना, ऐसा तो नहीं है कि बस हमारे इस हाथ में यहीं पे रक्त बह रहा है, ऐसा तो नहीं होता। रक्त तो पूरे जगह बहता है और रक्त बहेगा अगर वो क्या कर रहा है, वो पूरे शरीर में एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो वो किसकी वजह से जा रहा है, हमारे शरीर में होती है रक्त वाहिकाएं, है ना। जैसे मान लीजिए किसी जगह पे पानी देना है तो पतली पतली नलियां जाएंगी, पाइप्स जाते हैं और फिर पूरे जगह पे हम पानी सप्लाई करते हैं ना। तो ऐसा हमारी बॉडी को जो खून मिल रहा है, रक्त मिल रहा है, वो भी किसके द्वारा जाता है? वो पतली पतली रक्त वाहिकाएं होती हैं अंदर, और जिनके द्वारा जो है खून पूरे शरीर में जाता है और इस खून में पोषक तत्वों को मिला दिया जाता है, जो कि शरीर के हर भाग में जाकर के शरीर का क्या करती है, विकास करती हैं, ठीक है, और शरीर के हर भाग को पोषक प्रदान करती है। क्षुद्रांत में जो पचा हुआ भोजन है उससे पोषक तत्वों के अवशोषण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? उसको स्वांगीकरण कहा जाता है, ठीक है। ये जो खून में भेजने का कार्य हुआ और जिससे हमको ऊर्जा मिली, ये कार्य क्या कहलाता है? ये कार्य स्वांगीकरण का कहलाता है, ठीक है। आगे देख लें, अब बात कर लेते हैं हमारी कुछ पाचक ग्रंथियों की। हमने कुछ पाचक ग्रंथियां भी पढ़ी थी ना, तो पहली पाचक ग्रंथि है हमारी यकृत। यकृत यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये आमाशय की साइड होता है, ऐसा कुछ यकृत होता है। ये इसका दायां लोब है, ये इसका बायां लोब है। यहाँ पर कोरोनरी लिगामेंट लगा रहता है, ये लिगामेंट टेरेस है, और यहाँ पर छोटा सा दिखाई देगा एक थैली नुमा संरचना जो पित्ताशय होती है, ठीक है। यकृत एक भूरे लाल रंग की ग्रंथि होती है। इसका रंग कैसा होता है? कुछ भूरा लाल होता है। यकृत शरीर में पाई जाने वाली ग्रंथियों में सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है। अभी हमने सबसे बड़ा भाग किसे पढ़ा था? छोटी आंत को पढ़ा था। लेकिन अगर ग्रंथियों की बात करें कि सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि है हमारे शरीर में पाई जाने वाली। यकृत आमाशय के ऊपर दाहिने भाग में स्थित होता है, ठीक है। और ये करता क्या है? ये पित्त का निर्माण करता है, जो एक प्रकार का रस होता है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर आ सकता है कि पित्त का निर्माण कहाँ होता है, तो यकृत में पित्त का निर्माण होता है, ठीक है। यकृत से स्रावित होकर ये पित्त रस एक थैली में जमा होता है जिसे पित्ताशय कहते हैं। अब अभी मैंने यहाँ पे फोटो में आपको दिखाया है कि यहाँ पे देखिए पित्ताशय बना हुआ है और ये जो हरा हरा दिख रहा है ये क्या है? यहाँ पे जितना भी पित्त रस बना था वो कहाँ पे जाके जमा हो जाता है? इस पित्ताशय में एक थैली नुमा संरचना होती है, उसमें जाकर के एकत्रित हो जाता है। और फिर जब हमारे भोजन को इसकी जरूरत पड़ती है तो यहाँ से ये ट्रांसफर कर दिया, स्रावित कर दिया जाता है वहां पे, ठीक है। पित्तरस भोजन के पाचन में क्या करता है? मदद करता है। पित्तरस भोजन को क्षारीय बना देता है, जो भोजन के पाचन के लिए आवश्यक है। देखिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या कर रहा था? भोजन को अम्लीय बना रहा था, और ये क्या करता है? ये भोजन को क्षारीय बना देता है, जिससे क्या होता है? भोजन का पाचन बहुत अच्छे से हो जाता है। तो इस प्रकार से क्या करते रहते हैं? भोजन की समय समय पर प्रकृति बदलते रहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे है दूसरी पाचक ग्रंथि जिसका नाम है अग्नाशय। अग्नाशय की बात करें तो अग्नाशय एक हल्के पीले रंग की ग्रंथि होती है, ठीक है। इसका रंग कैसा हो गया? उसका लाल भूरा था, ये हल्के पीले रंग की ग्रंथि होती है। और ये अग्नाशय होता कहाँ है? तो ये आमाशय के ठीक नीचे होता है, ठीक है। अग्नाशय भोजन के पाचन के लिए कौन सा रस छोड़ता है? अग्नाशयिक रस स्रावित करता है, और जो किसका पाचन करता है? जो कार्बोहाइड्रेट तथा प्रोटीन का पाचन करता है। तो ये सभी आपको बातें याद होनी चाहिए कि अग्नाशय का रंग कैसा होता है, ये कहाँ स्थित होता है और सबसे इंपॉर्टेंट इसका क्या कार्य होता है। ठीक है, आगे देख लें, आगे बात कर लेते हैं अब हम बड़ी आंत की। देखिए अग्नाशय अगर आपको देखना है तो ये आमाशय है और ये नीचे अग्नाशय है। ठीक है, यहाँ पे ओके। अब देख लें बड़ी आंत, बड़ी आंत भी दिखा दूं। ये जो छोटी आंत है और ये जो इसके ऊपर ये दिखाई दे रही है चौड़ी सी संरचना, ये क्या है? ये बड़ी आंत है। ओके, चलो देख लें बड़ी आंत क्या है। बृहदांत्र को बड़ी आंत भी कहा जाता है। बृहदांत्र को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? लार्ज इंटेस्टाइन। ठीक है, बड़ी आंत आकार में क्षुद्रांत से छोटी तथा चौड़ी होती है। इसका नाम है बड़ी आंत, लेकिन इसका आकार, इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई छोटी आंत से भी छोटी होती है। ठीक है, लेकिन चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई कैसी होती है? अधिक होती है। ठीक है, देखिए आपको खुद ही दिख रहा होगा छोटी आंत कितनी पतली है और जबकि बड़ी आंत जो है वो कितनी चौड़ी है। ठीक है, एक सामान्य वयस्क में मनुष्य के बड़ी आंत की लंबाई कितनी होती है? 1.5 मीटर की होती है। कहाँ छोटी आंत 7.5 मीटर की होती है, वहीं बड़ी आंत की बात करें तो ये सिर्फ 1.5 मीटर की होती है। ठीक है, भोजन क्षुद्रांत के बाद बड़ी आंत में पहुंचता है। अब अगर हम भोजन की बात करें कि कहाँ पहुंचता है तो छोटी आंत के में जब इसका पाचन हो जाता है, अवशोषण हो जाता है, उसके बाद कहाँ भेज दिया जाता है? भोजन को बड़ी आंत में भेज दिया जाता है। और भोजन का वह भाग जिसका पाचन छोटी आंत में नहीं हो पाता है, उसका पाचन फिर कहाँ होता है? उसका पाचन फिर बड़ी आंत में होता है। कुछ ऐसी चीजें भी, कुछ ऐसे पदार्थ भी होते हैं जिसका पाचन जो है वो छोटी आंत में नहीं हो पाता है, तो उसको कहाँ भेज दिया जाता है? उसके बाद बड़ी आंत में भेज दिया जाता है। और फिर वो जो बचा हुआ भोजन का पाचन है या फिर अपचा भोजन है जो है ना, तो उसका फिर और ज्यादा पाचन कहाँ होता है? बड़ी आंत में होता है। मतलब जिस भाग का पाचन नहीं हो पाया उस भाग का पाचन फिर बड़ी आंत में शुरू हो जाता है। आगे देख लें, बड़ी आंत में जीवाणु मौजूद होते हैं जो किण्वन के द्वारा बिना पचे हुए भोजन को विघटित करते हैं। अब बड़ी आंत में क्या होते हैं, हम जानते हैं कि हमारे शरीर में बहुत सारे जीवाणु रहते हैं। अगर हम अपने मुंह की बात करें तो हमारे मुंह में कई तरह के जीवाणु होते हैं, वहीं हमारे शरीर के अंदर भी कुछ ऐसे जीवाणु होते हैं जो क्या होते हैं, लाभदायी होते हैं। ठीक है, तो ये जीवाणु जो है हमारी बड़ी आंत में होते हैं और ये कौन सी क्रिया करते हैं, ये किण्वन की क्रिया करते हैं। और किण्वन की क्रिया से क्या कर देते हैं, जो बिना पचा हुआ भोजन है उसको और ज्यादा पचा के विघटित कर देते हैं। ठीक है, अब जो बड़ी आंत है उसमें मुख्य रूप से बिना पचे हुए भोजन में से अतिरिक्त जल तथा कुछ लवणों का अवशोषण होता है। अब बड़ी आंत में अगर हम बात कर लें कि मुख्य रूप से किस चीज का पाचन होता है, ऐसा कौन सा पदार्थ है जिसका पाचन नहीं हो पाता, तो बड़ी आंत में मुख्य रूप से देखिए जो भोजन में अतिरिक्त जल था उसका पाचन होता है और उसमें कुछ जो लवण थे उसका भी पाचन बड़ी आंत में होता है। उसके बाद बिना पचा हुआ भोजन अर्ध ठोस मल के रूप में मलाशय में जमा हो जाता है। जब इन सभी चीजों का पाचन हो जाता है और अब जो बच चुका है, बचा हुआ पदार्थ है, उसको क्या अर्ध ठोस रूप में कहाँ भेज दिया जाता है, उसको मलाशय में भेज दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखें। अब यहाँ पे आ जाता है नोट दस्त। दस्त के बारे में जान लेते हैं क्या होता है। कभी कभी आपको जल रूपी पतले मल के बार बार निष्कासन की आवश्यकता होती है। कभी कभी ऐसा होता है जब हम बीमार हो जाते हैं तो हमको पतले मल जाने लग जाते हैं और हमको वो निकालने के लिए बार बार <coughs> बार बार जाना पड़ता है, है ना। इस स्थिति को क्या कहते हैं, इसी स्थिति को दस्त कहते हैं। ये संक्रमण खाद्य विषाक्तता अथवा अपच के कारण होता है। अब इसके कारण क्या है, तो इसका कारण है संक्रमण। या तो हमें किसी प्रकार का संक्रमण हो गया है, हमारे शरीर में कुछ ऐसे जीवाणु प्रवेश कर चुके हैं जिन्होंने क्या कर दिया है, अंदर जाकर के संक्रमण पैदा कर दिया है। या फिर क्या हो सकता है, खाद्य विषाक्तता हो सकती है, हमने बिना ढका भोजन कर लिया है, खुले में रखा हुआ, या फिर हमने कोई ऐसा दूषित संदूषित भोजन कर लिया है जो जीवाणुओं द्वारा क्या कर दिया गया है, संदूषित कर दिया गया है। तो हमने या तो ऐसा भोजन कर लिया है जिसकी वजह से हमें क्या हो गई है, खाद्य विषाक्तता हो गई है। और या फिर क्या हो सकता है, अपच के कारण भी, अनपचे भोजन के कारण भी, मान लीजिए कि भोजन नहीं पचता है तो भी ये स्थिति उत्पन्न हो सकती है। भारत में अगर बात करें तो विशेषकर बच्चों में ये अति सामान्य स्थिति है। चरमावस्था में ये घातक भी हो सकता है। इसका मुख्य कारण शरीर से जल एवं लवण की अत्यधिक क्षति होना है। अब अगर हम भारत में बात करें तो विशेषकर रूप से किसे होता है, तो ये बच्चों में देखा जाता है। बच्चों में समय समय पर ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, तो क्यों होती है बच्चों में? बच्चों में क्या होता है, कभी कभी बच्चे बहुत कुछ ऐसी चीजें खा लेते हैं जो क्या होता है अभी उनके शरीर के लिए बहुत ही कठोर होती हैं, वो उसे नहीं पचा पाते और फिर उनको क्या लगते हैं, उनको दस्त लगना शुरू हो जाते हैं। इसके साथ ही संक्रमण भी बच्चों में बहुत आसानी से फैल जाता है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम इतना मजबूत नहीं होता है छोटे में। और दूसरी चीज, वो यहाँ वहाँ की चीजें कभी मुंह में डाल लेते हैं, कभी गंदे हाथ ही मुंह में डाल लेते हैं, बिना हाथ धोए खाना खाने लग जाते हैं। तो इस तरह की चीजों की वजह से क्या होता है, उनमें ये बहुत सामान्य स्थिति है। जब थोड़े से हम बड़े हो जाते हैं और अगर ये यही चीज बहुत आगे तक बढ़ जाए, मतलब कि एक दो दिन लगा, हमने दवाई खाई, ठीक हो गए, फिर तो ठीक है, लेकिन अगर ये चरम अवस्था में पहुंच जाता है तो फिर क्या हो सकता है, हमारे शरीर के लिए घातक भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें हमारे शरीर में जो जल है वो क्या, वो उसका पाचन जो होता है ना बड़ी आंत में, वो होना बंद हो जाता है। जल पूरा कहाँ होता है, उसके दस्त के द्वारा निकलने लग जाता है, जिससे हमारे शरीर में क्या होती है, जल की कमी होने लग जाती है, ठीक है। जल और जो हमारे शरीर के मुख्य खनिज लवण होते हैं उनकी क्या होने लग जाती है, क्षति होने लग जाती है, ठीक है। इसे सहजता से नहीं टालना चाहिए। चिकित्सक के पास जाने से पूर्व ही रोगी को उबालकर ठंडे किए हुए जल में एक चुटकी नमक एवं चीनी घोलकर पिलाना चाहिए। अब इसको बहुत ज्यादा सहज नहीं लेना चाहिए, बहुत ऐसे नहीं लेना चाहिए कि अरे ठीक है ठीक हो जाएगा, ऐसे जैसे हम लोग करते हैं ना, बुखार है ठीक हो जाएगा, तो इस तरीके से इसको भी ज्यादा सहज नहीं लेना चाहिए। अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो जल्द से जल्द डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और डॉक्टर के पास जाने से पहले अगर हम कुछ घरेलू उपाय कर सकते हैं तो वो भी करना चाहिए। उसके लिए क्या करना है, उबला हुआ पानी लेना है जिसमें जीवाणु ना हो, ठीक है। उसमें एक चुटकी क्या डालना है, नमक डालना है, एक चुटकी, एक चम्मच डालना है, एक चुटकी नमक डालना है और चीनी डालना है, और ठीक है उसको घोल लेना है, बहुत ज्यादा ना नमक, बहुत ज्यादा ना चीनी। एक चुटकी नमक डालेंगे और थोड़ा सा शक्कर डालेंगे, उसको अच्छे से घोलेंगे और उसका क्या बना लेंगे, उसका एक विलयन बना लेंगे, घोल बना लेंगे और उसको क्या कर लेंगे, उसको पी लेंगे, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है, इसे जीवन रक्षक घोल कहते हैं या फिर ORS कहा जाता है, ठीक है। यहां तक समझ आया? आगे देखें, अब हम बात कर लेते हैं मल द्वार अथवा गुदा की, ठीक है। ये कौन सी प्रक्रिया में आ जाएगा? अब हमारी प्रक्रिया आ गई उत्सर्जन की। उत्सर्जन मतलब कि निष्कासन, ठीक है। अब क्या हुआ, हमारे शरीर में सबसे पहले अंतर्ग्रहण हुआ मुख के द्वारा, है ना, पहले भोजन को अंतर्ग्रहण किया, फिर उसका क्या हुआ, उसका पाचन हुआ, पाचन के बाद उसका अवशोषण हुआ, अवशोषण के बाद स्वांगीकरण की भी प्रक्रिया हो गई। अब जब ये सारी प्रक्रिया हो गई, आहार नाल के सारे जितने भी भाग थे उन्होंने अपना कार्य कर लिया, तो अब अंत में क्या होगा, निष्कासन होगा। उस जो भी भोजन हमने किया था उसका जो अनपचा भाग रहेगा, अपशिष्ट पदार्थ रहेगा, जो कहाँ जाकर के इकट्ठा हो गया है हमारे मलाशय में, अब उसका क्या होगा, निष्कासन किया जाएगा। और इसी को क्या कहा जाता है, इसी को उत्सर्जन कहा जाता है। ठीक है, अब अगर हम इसकी बात करें तो मलाशय से समय समय पर आवश्यकता के अनुसार मल के रूप में जमा बिना पचे हुए भोजन का निष्कासन गुदा के द्वारा होता है। तो अब जो हमारे शरीर में बिना पचा हुआ भोजन है वो समय समय पर हमारे शरीर से क्या कर दिया जाता है, निष्कासित कर दिया जाता है। ठीक है, बिना पचे हुए भोजन का मल द्वार के द्वारा निष्कासन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, इसी को हम उत्सर्जन कहते हैं। ठीक है, आगे चलें, हो गया यहां तक, चलो आगे देखें। आगे अब हम बात करने वाले हैं किसकी, घास खाने वाले जंतुओं में पाचन। अभी हमने किसमें देख लिया, अभी हमने मानव में पाचन देख लिया। किसकी बात हो गई, मानव में पाचन कैसे होता है ये तो हमने देख लिया है ना, पूरी प्रक्रिया देख ली, कहां से, अंतर्ग्रहण से लेकर के निष्कासन तक की पूरी प्रक्रिया हमने देख ली मानव में। अब बात किसके में करेंगे, जो घास खाने वाले जंतु हैं उनमें। अब ये घास खाने वाले जंतुओं में ऐसा क्या खास बात है कि हमें जानना है, तो होता क्या है कि हम जो हैं, हम जिस भोजन को खाते हैं या हम अपनी आहार नाल की बात करें, अपने पाचन की बात करें, तो हमारा जो पाचन होता है, हमारी जो आहार नाल होती है वो जंतुओं में भी वैसी ही पाई जाए और जंतुओं में भी उसका पाचन, भोजन का पाचन उसी रूप से हो, ये आवश्यक नहीं है। इसी वजह से हम किसका पढ़ रहे हैं, हम घास खाने वाले जंतुओं में पाचन देख रहे हैं कि किस प्रकार से हमारे पाचन से भिन्न होता है किनका, घास खाने वाले जंतुओं का पाचन। हम अगर मान लीजिए कि मैं शाकाहारी हूं, अब मैं बोलूंगी यार मैं भी शाकाहारी हूं और गाय भी शाकाहारी है, हम दोनों में पाचन तो एक ही जैसा होता होगा, तो ऐसा आवश्यक नहीं है, है ना। अगर आप शाकाहारी हैं और गाय भी शाकाहारी है, लेकिन आप दोनों में पाचन की प्रक्रिया अलग होगी, आप दोनों की आहार नाल अलग होगी। ऐसे ही अगर मांसाहारी की बात करें और किसी जानवर मांसाहारी की बात करें तो भी वो भी ये कह सकते हैं कि उनमें भी पाचन की प्रक्रिया अलग हो सकती है। ठीक है, अब यहाँ पे अभी हम किसकी बात कर लेते हैं, अभी तो हम बात कर लेते हैं घास खाने वाले जंतुओं में कि उनमें पाचन कैसे होता है। तो सभी चौपाया जानवरों में पाचन की प्रक्रिया लगभग एक ही तरह से होती है। अगर जितने भी चौपाया जानवर, मतलब चार पैरों वाले जानवर हैं, उनमें देखें तो उनमें देखिए इंसान दो पाया नहीं बोला इन्होंने, है ना, चौपाया जानवर बोला है, तो उनमें लगभग क्या होती है, पाचन की प्रक्रिया एक जैसी ही होती है। लेकिन यहाँ पे किसकी बात होगी, लेकिन यहाँ पे घास खाने वाले जानवरों की बात होगी। लेकिन घास खाने वाले जानवर जैसे कि गाय, भैंस, बकरी, बैल, ये इन सभी जानवरों में पाचन की प्रक्रिया अलग तरह से होती है। इनकी बात करें, ये जो घास खाते हैं इनमें पाचन की प्रक्रिया अलग होती है। और क्यों होती है, क्योंकि घास खाने वाले जानवरों को देखो, पहले तो हम ये देख लेते हैं कि घास खाने वाले जानवरों को कहते क्या है, तो इनको रूमिनेंट कहा जाता है या फिर रोमंथी कहा जाता है। और रूमिनेंट का अर्थ क्या होता है? रूमिनेंट का अर्थ होता है दोबारा चबाना, क्योंकि ये अपने भोजन को दो बार चबाते हैं अलग अलग समय में, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? इनको रूमिनेंट कहा जाता है। घास खाने वाले जानवर खाते समय घास को बिना चबाए थोड़ा सा चबा करके जल्दी जल्दी क्या कर लेते हैं? निगल लेते हैं। इनको आपने कभी नहीं देखा होगा कि जब ये किसी भी चीज को खाते हैं तो बहुत अच्छे से खाते हैं, ये क्या करते हैं? पहले निगलते जाते हैं। आपने कभी गाय को घास खिलाते हुए देखा है? खिलाई है, देखा क्या, खिलाई है क्या? कभी पत्ते खिलाए हैं? पत्ते खाते हैं ना, घास खाते हैं, तो कभी आपने इनको खिलाया है? अगर आपने कभी खिलाया होगा और देखना जब आप अधिक मात्रा में इन्हें खिला रहे होंगे, ऐसे घास देते जाएंगे थोड़ी थोड़ी करके, तो इतनी जल्दी जल्दी निगलते जाएंगे निगलते जाएंगे, क्योंकि ये बहुत देर तक चबाते नहीं, थोड़ी ना वहां पे बैठ के चबा रहे हैं। आप क्या बार बार दोगे, देखोगे बार बार देते जाओगे, समय ही नहीं लगेगा, है ना। तो ये क्या करते हैं, हल्का सा चबाते हैं निगल लेते हैं, हल्का सा चबाते हैं निगल लेते हैं। फिर क्या होता है, फिर उसको वापस मुंह में ला करके दोबारा चबाते हैं। जब इन्होंने निगल लिया तो इनके शरीर में एक भाग होता है जहां पे एकत्रित कर लेते हैं, और फिर उसके बाद जब ये आराम से बैठते हैं, अब इनको कोई खिला नहीं रहा है, कुछ नहीं कर रहा है, तो फिर ये वापस से अपने मुंह में लाते हैं उन सभी को और फिर से चबाकर महीन पीस करके वापस से भेज देते हैं आमाशय के पास, ठीक है। तो घास को पेट से दोबारा मुंह में लाकर चबाने की प्रक्रिया अब क्या कहलाती है? तो ये प्रक्रिया पागुड़ करना या फिर जुगाली करना कहलाती है, ठीक है। सुना भी होगा कि जो जानवर होते हैं, घास खाने वाले जीव होते हैं, वो क्या करते हैं? जुगाली करते रहते हैं ना। मनुष्यों द्वारा खाए जाने वाले भोजन में सेलुलोज की मात्रा बहुत कम होती है, जिसको हम रेशा या रेशेदार खाना कहते हैं। अब देखिए, हम जो इंसान हैं जो भोजन करते हैं उसमें किसकी मात्रा, सेलुलोज की मात्रा बहुत ही ज्यादा कम होती है, जो क्या होता है, रेशा या फिर रेशेदार खाना होता है ना। हम जो रेशेदार खाना या रेशा लेते हैं तो वो हम किसके द्वारा लेते हैं? हम बहुत कम चीजें, जैसे मान लीजिए हमने अंकुरित चीजें खाई, उसके द्वारा हमारे शरीर में बहुत कम रेशा गया, जिसको हम आसानी से पचा सकते हैं। और अगर हम बात करें जैसे सलाद खाया है ना, सलाद में हम मूली गाजर का प्रयोग कर रहे हैं, उसमें भी थोड़ा रेशा हमें मिल जाएगा, तो वो सब क्या है, बहुत कम मात्रा है। दूसरी चीज, जब हम पत्तेदार सब्जियां खाते हैं जिसमें बहुत ज्यादा, जिसमें क्या हो सकता है, जिसमें सेलुलोज होने की चांसेस हैं, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उसे पका के खाते हैं, हम कच्चे पत्ते नहीं खाते। कभी भी देखा होगा आपने हरे पत्तेदार सब्जियां जो होती हैं या जो हरे पत्ते वाली सब्जियां होती हैं, उनको आपने कभी भी ऐसे नहीं कि रोटी ली, कच्ची सब्जी ली और खा गए, है ना। पत्ता उसको या तो उबाल के बनाया जाता है या फिर उसको बहुत अच्छे से पका के बनाया जाता है। तो जब उबालते और पकाते हैं तो उसका सेलुलोज क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा शरीर उसे पचा पाता है। पर जानवर क्या पका के खाते हैं? नहीं ना, उनको तो आप पालक की गड्डी दोगे वो पूरी पालक खा लेंगे, बिना पकाए वो तो खा सकते हैं। तो उनके भोजन में क्या होती है, सेलुलोज की मात्रा बहुत अधिक होती है और मनुष्यों के भोजन में सेलुलोज की मात्रा क्या होती है, बहुत कम होती है। भोजन में उपस्थित रेशों को मनुष्य आसानी से पचा नहीं पाते और वह मल के द्वारा बाहर निकल जाता है। अब मनुष्य जो है इस रेशे को क्या करते हैं, आसानी से पचा नहीं पाते, इसी वजह से क्या होता है, ये मल के द्वारा निकल जाते हैं। लेकिन घास में सेलुलोज की मात्रा बहुत अधिक होती है और सेलुलोज एक तरह का क्या होता है, ये एक तरह का कार्बोहाइड्रेट होता है। और घास की बात करें, क्योंकि घास खाने वाले जानवर सबसे ज्यादा क्या खाते हैं, घास ही खाते हैं, तो घास में सेलुलोज की मात्रा बहुत अधिक होती है, ठीक है। इसलिए घास खाने वाले जानवरों के आहार नाल की बनावट अन्य जानवरों से क्या होगी, अलग तरह की होगी, ठीक है, क्योंकि इनको किसे पचाना पड़ता है, इनको सेलुलोज को पचाना पड़ता है। घास खाने वाले जानवरों का आमाशय कितने भागों में बटा रहेगा, चार भागों में बटा रहता है। सबसे पहला भाग सबसे बड़ा होता है, जिसको प्रथम आमाशय या फिर क्या कहा जाता है, रुमेन कहा जाता है। ये पहला भाग होता है, ठीक है। घास खाने वाले जानवरों द्वारा आधा चबाया हुआ भोजन प्रथम आमाशय या रुमेन में जमा किया जाता है। सबसे पहले क्या होता है कि जब भोजन निगला उन्होंने जानवरों ने, तो उसको रुमेन में ही क्या कर लिया जाता है, संग्रहित कर लिया जाता है, ठीक है, वहां पे जमा कर लिया जाता है। उसके बाद यहाँ भोजन के कुछ हिस्से का पाचन अर्थात आंशिक पाचन होता है। अब वहां पर क्या होता है, वहां पे उसको कुछ आधे तरीके में उसका पाचन कर दिया जाता है, आंशिक पाचन कर दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, ये घास खाने वाले जानवर आधे चबाए हुए भोजन जिसे जुगाल कहते हैं को वापस मुंह में लाकर उसे पुनः चबाते हैं और जब उसका हल्का सा पाचन वहां पे हो जाता है तो ये वापस उसको लाते हैं अपने मुंह में और फिर अच्छे से उसको चबाना शुरू कर देते हैं और अच्छे से उसको चबा लेते हैं। फिर क्या होता है, फिर जो जुगाल को मुंह में लाकर दोबारा चबाने की प्रक्रिया है वही जुगाली कहलाती है, यह हम देख चुके हैं, रोमंथन कहलाता है, ठीक है। हम अक्सर गाय बैल देखते हैं कि जब वे खा नहीं रहे होते उस समय भी अपना मुंह चलाते रहते हैं, तो वो क्या करते रहते हैं, वास्तव में वो उस समय जुगाली कर रहे होते हैं, ठीक है। जुगाली करने के बाद अर्थात भोजन को रुमेन से मुंह में लाकर पुनः चबाने के बाद भोजन के पाचन के लिए आमाशय में भेजा जाता है। तो अब क्या होता है कि इन्होंने वापस से लेके आए मुंह में, ठीक है, इन्होंने यहाँ से भोजन खाया, ये इनका रुमेन है, ठीक है। मैंने बोला ये चार भाग में क्या बटा रहता है, तो इनका आमाशय देखिए, एक भाग ये हो गया, दूसरा भाग यहाँ, तीसरा भाग यहाँ, चौथा भाग यहाँ, चार भाग में इनका आमाशय बटा रहता है। फिर छोटी आंत बड़ी आंत होती है, फिर इनका मलाशय आ जाता है। इन्होंने जल्दी जल्दी भोजन खाया, अपनी भोजन नली से कहाँ भेज दिया, ऊपर रुमेन जो दिख रहा है उसमें भेज दिया। यहाँ रुमेन में क्या हो जाता है, आंशिक पाचन हो जाता है, कुछ सरल रूप में उसको तोड़ दिया जाता है। फिर जब ये खाली बैठे होते हैं तो ये वापस इसको अपने मुंह में लाते हैं और अच्छे से चबाते हैं और फिर उसके बाद उसको कहाँ भेज देते हैं, उसको नीचे आमाशय में भेज देते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रक्रिया होती है।
उसके बाद आमाशय में पाचन की सारी प्रक्रियाओं के बाद भोजन को छोटी आंत तथा बड़ी आंत में भेजा जाता है। फिर आमाशय में जिस प्रकार हमारे भोजन का पाचन होता है तो उस प्रकार से उसका पाचन होता है और फिर उसको छोटी आंत और बड़ी आंत में भेज दिया जाता है, ठीक है। जहां भोजन में उपस्थित पोषक तत्वों के अवशोषण के बाद बिना पचे हुए भोजन का उत्सर्जन मल के रूप में हो जाता है। फिर क्या होगा, जैसे हमारे शरीर में छोटी आंत क्या करती है, संपूर्ण पाचन करके भोजन के पोषक तत्वों को अवशोषित कर लेती है, उसी प्रकार इनमें भी भोजन का अवशोषण जो है छोटी आंत में हो जाता है और फिर बड़ी आंत में भेज दिया जाता है। वहां भी थोड़ी बहुत चीजों का क्या हो जाता है, अवशोषण हो जाता है, पाचन हो जाता है। और फिर उसके बाद जो बिना पचा हुआ या फिर वही जो कहें अपशिष्ट पदार्थ है वो जो है वो मल के द्वारा मल के रूप में उत्सर्जित हो जाता है, ठीक है। फिर आगे देखें, रूमिनेंट में छोटी आंत तथा बड़ी आंत के बीच एक थैलीनुमा आकृति होती है जिसे अंधनाल कहते हैं। अब यहाँ आप देखेंगे कि बड़ी आंत और छोटी आंत के बीच में ये एक छोटी सी थैली होती है जिसे क्या कहते हैं, जिसको अंधनाल कहा जाता है, ठीक है। अंधनाल में होता क्या है, अंधनाल में कुछ जीवाणु पाए जाते हैं जो मुख्य रूप से सेलुलोज का पाचन करते हैं। अब ये जो अंधनाल है, हमारे अगर मनुष्यों की बात करें तो ये जो है बहुत ही छोटा होता है, ठीक है, लेकिन इनमें घास खाने वाले जंतुओं में देखिए अच्छे से दिखाई दे रहा है। उसमें होते क्या है, इसमें कुछ जीवाणु पाए जाते हैं जो क्या करते हैं, सेल्यूलोज का पाचन करते हैं। मनुष्यों में अंधनाल बहुत छोटा होता है जिसके कारण वे सेलुलोज को नहीं पचा पाते। तो हमारे शरीर में अंधनाल होता ही बहुत छोटा है जिसकी वजह से हम सेलुलोज को नहीं पचा पाते हैं, ठीक है। आगे देखें, अब हम देखते हैं अमीबा में संभरण एवं पाचन। हमने क्या देख लिया, हमने घास खाने वाले जंतुओं में पाचन देख लिया। अब हम बात कर लेते हैं कि अमीबा में पाचन कैसे होता है। तो अमीबा की अगर हम बात करें तो अमीबा क्या है, अमीबा एक कोशिकीय जीव है, ठीक है। एक कोशिकीय जीव का अर्थ क्या होता है, तो एक कोशिकीय जीव ऐसे जीव जिनका शरीर सिर्फ एक ही कोशिका से बना होता है और उनके कोई अंग नहीं होते हैं, ठीक है। हमारे इतने सारे अंग हैं, हमको क्या अपने हाथ दिखते हैं, पैर दिखते हैं, हमारी आंखें दिखती हैं ना, हमें पेट दिखता है, पीठ दिखती है। हम जो हैं हम कई सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, मतलब हम बहुकोशिकीय जीव हैं। लेकिन अमीबा जैसे जीवों की बात करें तो ये कैसे हैं, ये सिर्फ एक ही कोशिका से बने हुए हैं, इनका कोई और अंग नहीं दिखाई देता है। फिर भी इनमें क्या होता है, इनमें पाचन भी होता है, श्वसन भी होता है, प्रजनन भी होता है, ये सारी प्रक्रियाएं होती हैं, ठीक है। आगे बात कर लें तो अमीबा पाया कहाँ जाता है, अमीबा नदी में, नाले में, तालाब में, मिट्टी में, ऐसी जगहों पे पाया जाता है, ठीक है। अमीबा एक सूक्ष्म जीवी, एक कोशिकीय जीव है और ये है कैसा, ये एक सूक्ष्म जीव है, मतलब कि ये आसानी से दिखाई नहीं देता, इसका आकार बहुत छोटा होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको अमीबा दिखाई दे रहा है। अब इसमें क्या होता है, इसमें एक गोल सघन केंद्रक होता है, एक कोशिका झिल्ली होती है और कोशिका के चारों ओर एक तरह का द्रव्य भरा रहता है जिसको क्या कहते हैं, जिसको कहा जाता है जीव द्रव्य। क्या कहा जाता है? जीव द्रव्य कहा जाता है। और उस जीव द्रव्य में बुलबुले के समान बहुत सारी क्या होती हैं? धानियां होती हैं। अब यहाँ पे हम चित्र के माध्यम से समझ लेते हैं। ये अमीबा है, ठीक है, ये अमीबा की संरचना आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पे दिखेगा आपको एक केंद्रक होता है इनका, ठीक है, हर कोशिका का एक केंद्रक होता है। ये एक कोशिकीय जीव है, इसका ये केंद्रक दिखाई देगा। इसके बाद बात कर ले तो ये जो ऐसी ऐसी संरचना ये दिख रही है, ये इसके क्या है? ये इसके पादाभ हैं, इसके पैर हैं, ठीक है। और इसमें जो है क्या बोला दूसरा, इसकी एक कोशिका झिल्ली होती है, इसके चारों तरफ एक कोशिका झिल्ली होती है, ठीक है। और इसके अंदर एक द्रव्य टाइप का भरा रहता है, एक लिक्विड भरा रहता है, जिसको क्या कहते हैं? जिसको जीव द्रव्य कहते हैं। और इस जीव द्रव्य में कुछ क्या होती हैं? कुछ धानियां होती हैं, ठीक है, कुछ धानियां दिखाई दे रही होंगी, ठीक। अब देखिए, अब होता क्या है कि यहाँ पे चलिए आगे इस स्लाइड में देखते हैं कि इसमें होता क्या है, कैसे ये अपने भोजन को ग्रहण करता है। तो अमीबा जो है वो क्या करता है, निरंतर अपनी आकृति और स्थिति बदलता रहता है। इसकी जो आकृति अभी आपको दिखाई दे रही है, जरूरी नहीं है आकृति ऐसी ही हमेशा दिखाई दे, नहीं, मेरा शरीर ऐसा है तो मेरा शरीर ऐसे ही दिखाई देगा ना, ऐसा तो नहीं कि मेरे इस हाथ से यहाँ से एक और हाथ निकलने लग जाएगा, या मेरे पैर से दो पैर इकट्ठा निकल आएंगे, या मेरा यहाँ से एक और सिर निकल आएगा, ऐसा होगा क्या? ऐसा तो नहीं होगा। पर इसके साथ जरूरी नहीं है। अभी इसके पैर यहाँ से निकले हुए दिख रहे हैं, भरोसा नहीं कहो यहाँ से पैर निकलना शुरू हो जाए ऐसे, ठीक है। तो ये अपनी आकृति और अपनी स्थिति दोनों समय समय पर क्या करता है, बदलता रहता है। ये एक अथवा अधिक उंगली के समान प्रवर्ध निकालता रहता है, जिनको क्या कहा जाता है, जिनको पादाभ कहा जाता है, मतलब कि कृत्रिम पांव कहा जाता है, जो इन्हें गति प्रदान करते हैं एवं भोजन पकड़ने में क्या करते हैं, सहायता करते हैं। अब आप यहाँ चित्र में देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, इसने यहाँ पर अपने कृत्रिम पैर बनाए, ये दो पादाभ बनाए, ठीक है। यहाँ पे खाद्य कणिका, मतलब कि यहाँ पे भोज्य पदार्थ था, ये जिस चीज को खाता है यहाँ पे इसको ये दिखाई दिया, इसने अपने दो पैर बनाए वहां से, और अंतर्ग्रहण देखिए किस प्रकार से कर रहा है ये, उससे आगे जा करके उसको क्या करेगा, उसको फंसा लेगा, और वो ये जो खाद्य के कण हैं ये कहाँ फंस जाएंगे, ये इन खाद्य धानियों में फंस जाएंगे, और फिर इसका क्या शुरू हो जाएगा, इसका पाचन शुरू हो जाएगा, और फिर उसके बाद इसका उत्सर्जन कर दिया जाता है, ठीक है। अमीबा क्या खाता है, अमीबा कुछ सूक्ष्म जीवों का आहार करता है, वो खुद ही एक सूक्ष्म जीव है, तो उससे भी ज्यादा जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो उसका आहार करता है। जब इससे भोजन का आभास होता है तो ये खाद्य कण के चारों तरफ क्या करता है, पादाभ विकसित कर लेता है और इसको निगल जाता है, ठीक है। खाद्य पदार्थ जो हैं वो उसकी खाद्य धानी में क्या हो जाते हैं, फंस जाते हैं, जिसकी वजह से वो वापस निकल नहीं पाते हैं, ठीक है।
अब क्या होगा, खाद्यदानी में ही पाचक रस स्रावित होते हैं और ये खाद्य पदार्थ पर क्रिया करके उनको सरल पदार्थों में बदल देते हैं और जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में बदलना ही पाचन कहलाता है। पचा हुआ खाद्य जो है वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, धीरे धीरे वो अवशोषित हो जाता है और अवशोषित पदार्थ अमीबा की वृद्धि के लिए, रखरखाव के लिए और उसके गुणन के लिए और ज्यादा विकास के लिए, प्रजनन के लिए उपयुक्त होता है, ठीक है। बिना पचा हुआ जो अपशिष्ट पदार्थ रहता है वो खाद्यधानी के द्वारा ही वापस से बाहर निकाल दिया जाता है, मतलब कि उत्सर्जन की प्रक्रिया हो जाती है। तो इस प्रकार से अमीबा में जो है वो संभरण एवं पाचन की प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो यहाँ तक हमने देख लिया। देखिए हमने घास खाने वाले जंतु, मानव में पाचन, अमीबा में पाचन, सारी चीजें वापस से एक बार से रिवाइज कर ली है। चित्र के माध्यम से, क्रियाकलाप के माध्यम से हमने किसी भी चीज को कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में भी नहीं छोड़ा है। हमने हर टॉपिक को, हर लाइन को, हर चीज को बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक मैं आपको पार्ट 2 का 80 से 90% भाग तो मुंह जबानी याद हो गया होगा। मतलब अब आपको, आप अगर किताब भी ना खोलो तो भी आप सब कुछ बता सकते हो कि इस पाठ के अंदर क्या क्या चीजें हैं और कैसे कैसे हर प्रक्रिया होती है, अगर आप शुरू से लेके अब तक सारे लेक्चर्स में बने हुए हैं, ठीक है। अगर आप शुरू से लेके अभी तक के सारे लेक्चर अपने टाइम टू टाइम पढ़े हैं, देखे हैं, तो कमेंट सेक्शन में ये बात जरूर बताइएगा, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो और वीडियो इसी तरह के और हमसे जुड़े रहने के लिए आपको करना क्या होगा, उसके लिए बस ये करना है कि चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना है और जो बेल आइकन है उसको टैप कर देना है, ठीक है। जिससे क्या होगा, जिससे अगर कोई भी नोटिफिकेशन आता है, कोई भी नया वीडियो आता है तो वो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो बच्चों आने वाले हर वीडियो के लिए, इस तरह के जितने भी वीडियो हैं, अच्छे अच्छे वीडियो हैं, उन सभी के लिए आप जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और ऐप से। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number 100% free online education platform. यहाँ पर आपको शिक्षा मिलती है बिल्कुल फ्री। इसके लिए आपसे किसी भी तरह का कोई कॉस्ट, कोई पेमेंट नहीं लिया जाता है। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्स हैं जो यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं और ये सभी मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में। इसके साथ ही अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़े रहना चाहते हैं तो फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी। तो बच्चों अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।